भारत की हार पर बड़ा फैसला, तीन खिलाड़ी होंगे टीम से बाहर, कप्तान भी है लिस्ट में शामिल। Team India बांग्लादेश से हार गई, वो बांग्लादेश जो भारत से बहुत कमजोर है, लेकिन मैदान में Team India के खराब प्रदर्शन ने बताया कि वो टीम बांग्लादेश से भी कमजोर है। Team India T twenty World Cup हार गई। घर में पचास ओवर का वर्ल्ड कप खेला जाना है और Team India ये वर्ल्ड कप हारते हुए भी नजर आ रही है और इसको लेकर BCCI को एक बड़ी रणनीति तैयार करनी है, ऐसी रणनीति जो टीम को चैंपियन बनाने में मदद करे, जिसके लिए तीन खिलाड़ियों का बाहर होना बेहद ही जरूरी है और इस लिस्ट में कप्तान भी शामिल है। KL rahul, अब इस खिलाड़ी को Team India से जरूर बाहर किया जाना चाहिए। इस खिलाड़ी को कई मौके दिए गए, लेकिन इस खिलाड़ी ने कभी भी मैच विनिंग परफॉर्मेंस नहीं दिया। KL rahul को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में मौका मिला, लेकिन उन्होंने उसे भी गंवा दिया और उसके बाद बांग्लादेश दौरे पर जब उन्होंने रन तो बनाए लेकिन कैच छोड़ दिया और वो अहम कैच था जिसकी वजह से Team India मैच हार गई। KL rahul को लेकर एक बड़ी परेशानी है, वो कभी भी बड़े मुकाबलों में रन नहीं बना पाते हैं। जब भी टीम को जरूरत होती है KL rahul पवेलियन लौट जाते हैं, चाहे वो दो हज़ार उन्नीस में होने वाला सेमीफाइनल हो या फिर दो हज़ार बाईस में इंग्लैंड के खिलाफ खेला गया सेमीफाइनल मुकाबला। KL rahul ने हर मौके पर निराश ही किया है और ऐसे में वक्त आ गया है कि Team India को अगर पचास ओवर का वर्ल्ड कप जीतना है तो KL rahul की जगह किसी और खिलाड़ी को मौका देने की जरूरत है। Rishabh pant, Rishabh pant भी उन बल्लेबाजों में शुमार है जिनको टीम से बाहर करने की जरूरत है। Rishabh pant बांग्लादेश के खिलाफ ओडीआई सीरीज में नहीं खेल रहे, लेकिन अब सवाल ये है कि क्या Rishabh pant को आगे मौके मिलेंगे और अगर उन्हें मौके मिलेंगे तो संजू सैमसन, ईशान किशन जैसे खिलाड़ियों के साथ बेहद ही गलत होगा। ईशान और संजू के पास ऐसी क्षमता है कि वो टीम को अकेले दम पर मैच जिता सके और इन दोनों खिलाड़ियों को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले टीम में लगातार मौके दिए जाने चाहिए, क्योंकि अगर ये दोनों खिलाड़ी अच्छा प्रदर्शन करते हैं तो टीम को बेहद ही फायदा होगा और टीम वर्ल्ड कप भी जीत सकती है। Rohit Sharma, अब इस लिस्ट में आप कहेंगे कि Rohit Sharma का नाम शामिल क्यों है, वो तो टीम के कप्तान है। तो आपको बता दें कि Rohit Sharma जब से टीम के कप्तान बने हैं उनके बल्ले ने रन बनाना ही बंद कर दिया है। Rohit Sharma को देखकर लगता है कि वो रन नहीं बना पा रहे हैं और वो इसमें जूझ रहे हैं और शायद ही वो वापसी करते हुए भी नजर आ रहे हैं। फिटनेस Rohit Sharma के लिए एक बड़ा संकट है। ऐसे में Team India को अब गहरा विचार करना होगा, क्योंकि Rohit Sharma को अगर मौके दिए गए तो Team India आगे भी फंसेगी। Team India को इन तीन बल्लेबाजों को टीम से बाहर करना होगा और इनकी जगह यंग खिलाड़ियों को मौका देना होगा। वो संजू सैमसन, ईशान किशन, शुभमन गिल, पृथ्वी शॉ जैसे खिलाड़ी भी हो सकते हैं। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या इन तीन खिलाड़ियों को बाहर कर कुछ नए खिलाड़ियों को टीम में मौका दिया जाना चाहिए और भारत को पचास ओवर के वर्ल्ड कप की टीम बनानी नहीं चाहिए? हमें कॉमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही Cricket Sutra को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन की घंटी जरूर बजाइए। वीडियो अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो जरूर कर लीजिए।